StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, समय समय पर आप सुनते रहते होंगे कि आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा 2000 साल पहले का कोई सिविलाइजेशन उसको डिस्कवर किया गया, या फिर कई सारी चीज़ें होती रहती हैं, चाहे इंडस वैली सिविलाइजेशन हो या फिर रिसेंटली आपने सुना होगा कि चाइना के अंदर जो सबसे बड़ा डायनासोर का रिमेन है वो फाउंड हुआ है। तो ये सब कुछ तो होता रहता है, लेकिन रिसेंटली मुझे एक बहुत बड़ा शौक लगा जब मैंने यहाँ पर एक रिपोर्ट पढ़ी कि vampire के स्केलेटन फाउंड हुए हैं पोलैंड में। सोच के देखिए, vampire मतलब जो चीज़ें आप कहानियां में पढ़ता पढ़ा करते थे, मूवीज़ हुआ करती थी, जैसे कि मुझे याद है काफ़ी लंबे समय पहले एक मूवी आई थी रिलेटेड टू वैम्पायर्स, उसका नाम था ट्वाइलाइट, राइट। I think शायद 4 या 5, अ, उसके सीरीज आए थे। तो ये vampire जो है इसका स्केलेटन पोलैंड में फाउंड हुआ है। ये आप न्यूज़ देख सकते हो, grave of a female vampire with sickle across neck found in Poland. और इसके बारे में मैंने जब और सर्च किया तो अगेन यहां पर आप देख पाओगे the economic times का आर्टिकल है, believe it और not female vampires remains discovered in Poland. तो यही मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली है क्या, और स्पेशली मैं आपको यह भी बोल दूं कि यूरोप के अंदर vampires को लेकर बहुत सारी कहानियां हैं। इलेवेंथ सेंचुरी से लेकर एटीन सेंचुरी तक आप देखोगे तो कई ऐसी घटनाएं हुई हैं, कई स-, मतलब लोगों का ऐसा मानना था काफ़ी हद तक कि vampire एग्जिस्ट करते हैं। तो कुछ उसी से रिलेटेड जो स्केलेटन है वो मैं आपको बताऊंगा, काफ़ी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, उत्तर प्रदेश का जो पीसीएस कोर्स है वो भी अब लॉन्च हो चुका है। ये लाइव कोर्स होगा, again at a very affordable rate. Just use the code Ankit live हमारे वेबसाइट और ऐप पे जाके, और इसका पूरा स्केड्यूल पहले ही आपको यहाँ पर दे दिया गया है। और इसके जो अलग-अलग फीचर्स हैं, चाहे Live Classes हैं, नोट्स हो गए, ज्ञानवाणी सेशन हो गया, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, सभी कुछ आपको मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। देखिए जो स्टोरीज है, जैसा कि मैं कह रहा था वैम्पायर्स के बारे में, vampire होता क्या है बेसिकली, आप यूं समझिए एक दानव, जो डेमन होता है ना, राक्षस दानव होता है, but they are in the form of human, human के फॉर्म में होते हैं, बट उनका जो खान पान है वो बेसिकली ब्लड होता है, जो ह्यूमंस के ब्लड होते हैं उसको सक करते हैं। ये इन्हीं को कहा जाता है वैम्पायर्स, अगर आप में से किसी को ना पता हो तो। तो कई सिविलाइजेशंस के दौरान vampire की कहानियां आती गई हैं, जाती गई हैं और लोग इसके बारे में अक्सर डिस्कस भी करते रहे हैं। बट अब जो एविडेंस सामने आया है उससे ये पता चल रहा है कि एक्चुअल में इसको बिलीव किया जाता था और लोग इस चीज को काफी हद तक फॉलो भी करते थे। आप टेलीविजन से लेकर कई जगह इसके बारे में सुनते होंगे, लेकिन फाइनली पोलैंड के अंदर, पोलैंड की लोकेशन भी काफी इंटरेस्टिंग है, अगर आप देखोगे तो जो वैम्पायर्स की अक्सर स्टोरीज हुआ करती हैं वो आपको ईस्टर्न यूरोप में ही देखने को मिलता है। तो पोलैंड के अंदर ये अगर आप देखोगे, ये जो देश है पोलैंड, और काफी न्यूज में भी अभी रहा है यूक्रेन वॉर की वजह से, तो यहाँ पर जो पोलैंड है यहीं पर जो स्केलेटन है वो फाउंड किया गया। ये फीमेल स्केलेटन मैं आपको दिखा रहा हूं, ये अगेन आप देख सकते हो पिक्चर में, इस तरह का जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने इस चीज को फाउंड किया है। इसके बारे में मैं आपको और बताऊं, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको जाननी चाहिए कि ये डिस्कवर्ड जो है वो किसके द्वारा किया गया है। तो यहां पर एक टीम है which is headed by professor Dariusz Polanski and basically he is from Nicholas Copernicus University. तो इस यूनिवर्सिटी के द्वारा जो प्रोफेसर हैं वो एक टीम को लीड कर रहे थे, हेड कर रहे थे। और जाहिर सी बात है जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उनका काम ही यही होता है कि जगह जगह पर जाएं और कुछ ऐसी नई चीज़ें डिस्कवर कर पाएँ, कुछ ऐसा हो पाए जिससे पूरा इतिहास एक प्रकार से बदल जाता है। और इनफैक्ट क्वेश्चन ये भी है कि ये जो फीमेल स्केलेटन की हम बात कर रहे हैं वो कौन से एरा से बिलोंग करता है, कौन से सेंचुरी से। तो बताया जा रहा है कि सेवनटीन्थ सेंचुरी से ये जो स्केलेटन फाउंड हुआ है वो बिलोंग करता है। तो चलिए हम इसके बारे में, ये जो स्केलेटन है इसके बारे में और थोड़ा अच्छे से समझेंगे। ये जो स्केलेटन है मैं अभी आपको पिक्चर दिखाता हूं, आपको समझ में आएगा कि आखिरकार इसको, इसको vampire क्यों बोला जा रहा है, female vampire क्यों बोला जा रहा है। बेसिकली क्या है कि जो डेड बॉडीज होती हैं उसको बरी किया जाता है, ये हम सबको पता है। जो डेड बॉडीज हैं उसको जमीन के अंदर बरी किया जाता है, हमको पता है। लेकिन बरी करने का तरीका किस प्रकार से है उससे यहां पर अंदाजा लगाया जा रहा है कि उसको vampire बोला गया है। जैसे कि ये आप देख सकते हो, एक्चुअल में ये वाला, ये जो फोटो है ये आप देख के समझ पाओगे कि इसी का जो स्केलेटन है, ये स्केलेटन आप देख पा रहे हैं कि ये आपका फाउंड हुआ है। अब इसमें ध्यान से देखने वाली ये चीज है कि इसके गले के जस्ट ऊपर, ये जो फीमेल स्केलेटन है बेसिकली इसके गले के जस्ट ऊपर ये शार्प ऑब्जेक्ट लगाया गया है, शार्प ब्लेड लगाया गया है, इसको सिकल कहा जाता है। शार्प ब्लेड इसलिए लगाया गया है, बताया जा रहा है, ताकि यहां पर जो डेड बॉडी है अगर वो वापस से उठ जाए तो जैसे ही वो उठे तो उसका गला यहां से फिर से कट जाएगा। तो उसको रोकने के लिए, vampire को रोकने के लिए यहां पर इस प्रकार की चीजों का प्रयोग किया गया है। सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा यह भी बताया गया कि उसके पैर में जो, जो टो होता है वहां पर पैडलॉक भी लगाए गए हैं ताकि इम्पॉसिबल हो जाए। अगेन ये भी आप देख सकते हो पिक्चर कि यहां पर इस तरह का सिक्कल आपको देखने को मिलेगा जस्ट नेक के जस्ट ऊपर, क्योंकि लोग बिलीव ऐसा करते थे कि ये वापस से जिंदा हो सकते हैं और vampire के रूप में कन्वर्ट हो सकते हैं और इसकी वजह से लोगों का ब्लड सक कर लेंगे, और इसलिए यहाँ पर जो बरियल है ये फाउंड किया गया है और इसके अंदर ये सिकल का प्रयोग हुआ है। इसके अलावा इसका जो टूथ है वो बल्जिंग में है, थोड़ा सा बल्ज है यहाँ पर जो टूथ बेसिकली बताया जा रहा है, इसकी वजह से भी लोग यहाँ पर इनका मानना है कि ये vampire होंगे। और जो, जो स्कल है यहाँ पर स्कल सिल्क कैप भी पहना हुआ था, ऐसा भी बताया जा रहा है। जो स्कल है बेसिकली जो हेड पे सिल्क कैप भी यहाँ पर पहना गया था। तो आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे कि ये जो स्केलेटन फाउंड हुआ है इसको vampire इसीलिए बोला जा रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं उस समय लोगों का जो मानना था कि यहाँ पर ये वैम्पायर्स होंगे तो वो अलग-अलग प्रकार की चीजें करते थे ताकि उसको, उसको vampire में कन्वर्ट ना करने दिया जाए और जो डेड फॉर्म है बेसिकली उसी के अंदर रख दिया जाए। इन केस वो, वो उठते हैं वापस से डेड फॉर्म से तो यहाँ पर ये उनका गला कट जाएगा, जो टो है वो आपका खत्म हो जाएगा। तो इस तरह की चीज़ें बेसिकली की जाती थी। इनफैक्ट जो प्रोफेसर हैं जो इसको लीड कर रहे थे उनका भी ये मानना है कि there are many ways to protect against the return of dead including cutting of head. मतलब कि कई बार तो जो जो डेड बॉडी होती थी उनके गले को ही काट दिया जाता था, उनके उनके लेग को काट दिया जाता था, हाथ को काट दिया जाता था, जानबूझकर काटा जाता था ताकि वो रिटर्न ना आ सके। एंड ऑल्सो कई बार उनकी जो बॉडीज हैं जब उनको बरी किया जाता था तो उनका उनको बेसिकली फेस, उनका जो फेस है वो डाउन कर दिया जाता था। नॉर्मली क्या होता है, जब बरी किया जाता है तो फेस ऊपर रहता है, ऊपर के साइड में, स्काई साइड में रहता है, लेकिन जो वैम्पायर्स हैं उनका जानबूझकर फेस ये कर दिया जाता था ताकि वो वापस से जिंदा ना हो सकें। उनको कई बार बर्न कर दिया जाता था, स्मैश किया जाता था स्टोन से, इस तरह की चीज़ें होती थी। बट ये वाला जो फाउंड हुआ है, ये जो ग्रेव मैंने आपको बताया, ये जो फाउंड हुआ है, दिस इज क्वाइट यूनिक और अभी तक इस तरह का कभी भी कोई चीज़ फाउंड नहीं किया गया था। एंड ऑब्वियस सी बात है, कई सारे क्लेम्स होते रहे हैं, काउंटर क्लेम्स होते रहे हैं vampire के एग्जिस्टेंस को लेकर। कुछ लोगों का मानना है कि वैम्पायर्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि नहीं, वो पहले साथ में हुआ करते थे वैम्पायर्स। खैर मेरे लिए भी इस चीज़ को समझना बहुत ही मुश्किल है। आई थिंक ज़्यादातर लोग नहीं मानेंगे इस बात को, एंड मेरा भी काफ़ी हद तक ये मानना है, बट क्योंकि उस समय ये सारी चीज़ें मीडिया रिपोर्ट्स में आई हैं और मुझे बताना पड़ा है। इसके अलावा अगेन मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको इतिहास भी बताना चाहता हूँ। यूरोप के अंदर अगर आप देखोगे, स्पेशली ईस्टर्न वाला यूरोप, अभी जो मैंने आपको मैप में दिखाया था, उस समय जो इलेवेंथ सेंचुरी में लोग रहते थे उनका काफ़ी हद तक मानना था, उनके अंदर बहुत ज़्यादा डर था, टेरर था वैम्पायर्स को लेकर। और इसीलिए यहाँ पर जो एंटी vampire राइट्स होते थे, जो डेड बॉडीज होते थे, इनफैक्ट ये भी बताया जाता है कि कई बार बॉडीज जो हैं, कोई कोई जिंदा भी है, पूरी तरह से मरा नहीं है, लेकिन जानबूझकर उनको मार भी दिया जाता था। इस तरह की भी चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा सुनने को आती हैं उस समय। आगे चलकर क्या होता है, सेवनटीन सेंचुरी में यहाँ पर रिपोर्ट के आधार पर बताया गया है कि पोलैंड में तो ये काफ़ी ज़्यादा रैम्पेंट हो गया था, जो वैम्पायर्स का एग्जिस्टेंस था वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता था सेवनटीन सेंचुरी में। और ये जो ग्रेव है बेसिकली मैंने आपको यही बताया कि ये सेवनटीन सेंचुरी से ही बिलोंग करता है। आगे चलकर एटीन सेंचुरी में ये काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी हो जाती है और इसीलिए एटीन सेंचुरी में इसको कंट्रोवर्सी एरा कहा जाता है। एटीन सेंचुरी vampire कंट्रोवर्सी, ऐसा एरा यहाँ पर लोग कहते हैं। इनफैक्ट उस समय तो एक और प्रचलन ये हो गया था कि जो डेड बॉडीज होती थी उनके शरीर में रॉड रॉड लगा दिया जाता था एक प्रकार से, ठीक है। तो अगेन यहाँ पर वो वैम्पायर्स में जो है वो ना आ सकें, वो वापस से जिंदा ना हो सकें, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आपकी सुनने को आती थी। तो ये थोड़ा बहुत इतिहास था। खैर जो भी है, यहाँ पर एटलीस्ट आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से ये ध्यान में रखना है कि जो वैम्पायर्स के कुछ स्केलेटन्स वगैरह फाउंड हुए हैं, कौन से शहर, कौन से जगह पर हुआ है, कौन से कंट्री में हुआ है, और जो कुछ बैकग्राउंड की स्टोरी थी वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम यूरोप की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो कि जो ब्रिटेन से जो ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी, भारत के अंदर जो ईस्ट इंडिया कंपनी जो आया था वो जब स्टैब्लिश की गई थी तो भारत में कौन रूलर था? ठीक है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब स्टैब्लिश की गई थी तो भारत में रूलर कौन था ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज़ हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी अब आप कर सकते हैं by using the code Ankit live, क्योंकि यहाँ पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।